दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Devesh. दोस्तों शुक्रवार में अब भैया बचे कितने घंटे हैं, चंद घंटों का सवाल है, इसलिए धन की देवी को धन्यवाद हमारे साथ अभी दे दीजिए। धन की देवी श्री महालक्ष्मी जी की कृपा यदि हम सभी के ऊपर बनी रही तो धन धान्य की व्यवस्था तो अपने आप होती रहेगी। भाई साहब आपने सबको समय दे दिया, भाई साहब जो महालक्ष्मी जी आपको धन देंगी उनको धन्यवाद देने का अवसर आज है, तो भैया काहे चूक रहे हैं। अब दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम जो है 6 खबरें कवर करते हैं, उसी क्रम में हम चर्चा करेंगे कि अमेरिका पर RBI ने पेनल्टी ठोक दी है, ब्रिटेन के बाद अमेरिका का भी नंबर आ गया। तो म्यांमार का सोना कौन बेच रहा है? अमेरिका और यूरोप। सर्विसेज PMI का डेटा आया है, स्टैंडर्ड पुअर अमेरिका की रिपोर्ट है। साथ में भाई साहब आप सभी ने आदेश दिया था, उसी का पालन करते हुए आत्मनिर्भर investor futures and option course पर हम 60% तक का भारी भरकम डिस्काउंट दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों माफी चाहेंगे, भविष्य में ये संभव नहीं हो पाएगा, इसलिए आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ में दोस्तों रूस ने बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐलान किया है, तो Adani का हाथी किस तरह आगे बढ़ रहा है, हर घटनाक्रम एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा। अब दोस्तों शायद आपको पता हो, अमेरिका का एक अखबार है वॉशिंगटन पोस्ट, मतलब अखबार अमेरिका का है लेकिन खबरें भारत पे छापते हैं। मतलब कश्मीर के ऊपर तो भैया रोज पोस्ट डालते रहते हैं, अनाप शनाप मानवाधिकार कम हो गए, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, इंटरनेट बंद है, ऐसी ही बातें। और कश्मीर से छुटकारा मिलता है तो मोदी जी को लपेट लेते हैं। लेकिन उस वॉशिंगटन पोस्ट का मालिक कौन है? उसके मालिक हैं जेफ बेजोस। वो भैया कुरकुरे की तरह टेढ़े हैं, लेकिन सीधा करना मोदी सरकार को आता है, क्योंकि भाई साहब वही जेफ बेजोस मालिक हैं अमेजॉन के, और उसी अमेजॉन पर भैया पेनल्टी ठोक दी है RBI ने 3 करोड़ की। तो भैया क्या मुद्दा हो गया? तो मुद्दा भैया कुछ नहीं है, Amazon Pay ने भैया रेगुलेशंस पास नहीं किए, उनका पालन नहीं किया। RBI ने शो कॉज नोटिस फेंका कि भैया बताओ क्या किया क्या नहीं किया, तो उन्होंने मान लिया कि भैया गलती हो गई, तो भैया पेनल्टी ठोक गई। तो भैया आप देख लीजिए, पहले बीबीसी और अब वॉशिंगटन पोस्ट, दोनों का नंबर लग गया। लेकिन ये जो मामला है वो स्ट्रिक्टली क्या है भैया, कानून से रिलेटेड है। आप भारत में हो तो भारत के रेगुलेशंस का पालन करोगे कि नहीं करोगे, कि अमेरिका के, ब्रिटेन के रेगुलेशंस का पालन करोगे? लेकिन दोस्तों वॉशिंगटन पोस्ट और अब बीबीसी वगैरह, अब तो भैया खन्ना जाएंगे, वो खार खाए बैठे हैं मोदी जी के, अरे यार तुमने जो है पेनल्टी ठोक दी। अब ये तो कह नहीं सकते कि भैया पेनल्टी जो है गलत ठोकी है, तो क्या बोलेंगे, वही जो है पुराना राग सुन सुन के तंग आ चुके हैं भाई साहब। मानवाधिकार खत्म हो रहे हैं, डेमोक्रेसी नष्ट हो रही है। और भैया हम तो बार बार कहते हैं कि ये जो पश्चिमी देश के अखबार अगर हंग भी दें तो हमारे यहाँ भैया हेडलाइन बन जाती है। आप में से कुछ लोग कहेंगे तो आप गंदे शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो भैया क्या करें, आप जो है तंग आ चुके हैं।
आप जो है हमारी तरह एक काम करो, खुद अंग्रेजी अखबार पढ़ने लगो, आपको समझ में आ जाएगा। हमारे अखबार उन्हीं की हेडलाइन जो के तो चेप देते हैं भाई साहब। उन्होंने अगर भारत को गाली दी तो ये गाली देंगे और प्रशंसा तो वो करते नहीं है। अब दोस्तों बात चली है भैया इंफॉर्मेशन प्रोपेगेंडा की, तो भैया आप स्वयं देखिए, मतलब म्यांमार में दुनिया की सबसे अच्छी सागौन होती है, सागौन की दुनिया में डिमांड है। तो भैया ये अमेरिका के और यूरोप के जो अमीर लोग हैं इनको भी चाहिए साहब सागौन, म्यांमार की सागौन। लेकिन इनकी सरकारों ने जो है म्यांमार की सागौन पर प्रतिबंध लगा रखे, बोले नहीं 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 हमें नहीं खरीदना। अरे तुमने सैंक्शन लगा दिए, लेकिन भाई साहब अभी भी डिमांड तो है ना वो। अगर म्यांमार की सरकार बदल जाए, वहां तानाशाही आ जाए, उससे क्या अमेरिका में यूरोप में म्यांमार की सागौन की डिमांड कम हो जाएगी? डिमांड है तो भैया स्मगलिंग चालू हो गई, भारत के रास्ते से हो रही है भैया। म्यांमार से पहले भारत आती है, भारत से फिर अमेरिका जाती है, यूरोप जाती है। तो अब भैया वो फिर परेशान हो रहा है कि यार भारत ने यार कच्चे तेल के खेल में भी यही किया, अब जो है सागौन के केस में भी ऐसा ही कर रहा है। तो हमारा एक सवाल है छोटा सा, क्या ये केवल भारत अकेला कर रहा है? जवाब है नहीं, टर्की भी कर रहा है, इटली भी कर रहा है, न्यूजीलैंड भी कर रहा है, तमाम देश कर रहे हैं। और भैया अगर हम नहीं करेंगे तो भैया बांग्लादेश करने लगेगा, म्यांमार के और भी पड़ोसी देश हैं वो करने लगेंगे। तो भैया ये क्या नियम कायदा है कि आपने सब छोड़ दिए और सीधा भारत को जो है पकड़ लिया? मतलब भारत है कि तुम्हारे लिए ये रेत का बोरा है कि चलते फिरते लात मारते रहते हो? ये भैया अन्याय चलेगा। अगर आपको दुष्प्रचार करना है, अगर आपको आरोप लगाना है तो सब पे लगाइए। और हम तो कह रहे हैं आप भैया सैंक्शन लगाने के पहले क्यों नहीं सोचते कि भैया ये स्मगलिंग होगी? भारत में भी सोने पर इंपोर्ट ड्यूटी लगा रखी है मोदी जी ने, लेकिन स्मगलिंग हो रही ना, तो इस स्मगलिंग के लिए हम अमेरिका को दोषी ठहराते हैं क्या? लेकिन ये लोग हर मुद्दे पर भैया भारत को जो है निशाने पर रखे रहते हैं। इसलिए भैया जी जो वॉशिंगटन पोस्ट के मालिक के खिलाफ एक्शन लिया गया है बहुत सही हुआ है भाई साहब, मजा आ गया। अब दोस्तों रूस के जो विदेश मंत्री हैं भारत में आए हुए हैं, उन्होंने कहा भैया बहुत परेशान हो गए हम तो, हमने जो है इन पश्चिमी देशों को खूब कच्चा तेल बेचा, खूब गैस बेची, पाइपलाइन तक बिछा दी, लेकिन जैसे ही मौका लगा अमेरिका को उसने जो है बम पटक दिए, पाइपलाइन फोड़ दी। अब भैया हमने कसम उठाई, उन्होंने भैया पानी हाथ में उठा लिया, बोले हम इसी चुल्लू भर पानी में डूब मरेंगे, लेकिन अमेरिका को, पश्चिमी देशों को गैस और जो है तेल नहीं बेचेंगे, हम तो अपने मित्र देश भारत को बेचेंगे, चीन को बेचेंगे। हमने भी कहा भैया अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं, भारत को बेचोगे लेकिन भैया सस्ते दाम पर बेचिएगा, दाम में भैया आप बढ़ाओगे मजा नहीं आएगा, भारत के पास सप्लायर की व्यवस्था बहुत ज्यादा है, हमें अगर सस्ता अमेरिका देगा तो उससे ले लेंगे। इसी बीच दोस्तों हमारे यहाँ वो कहावत है कि गली से जब हाथी गुजरता है तो कुत्ते भौंकते हैं। तो भैया हाथी कौन है, कुत्ता कौन है, वो आप स्वयं देख लीजिए। Adani ने ऐलान कर दिया है कि भैया जिसको विरोध करना है करता रहे, हम तो आंध्र प्रदेश में एक नहीं दो दो सीमेंट के प्लांट लगा रहे हैं, एक data centre भी लगा रहे हैं। तो भैया हाथी और कोई नहीं है, Adani हैं, जिसको विरोध करना है, जिसको रोड़े अटकाना है वो अटकाता रहे, Adani तो भैया आगे बढ़ेंगे और बढ़ते रहेंगे। इसी बीच भाई साहब हमने भी कई बार कवर किया हुआ है, लोग बाग विरोध करते हैं कि साहब मोदी जी का मेक इन इंडिया पर फोकस है लेकिन सर्विसेज को वो तवज्जो नहीं दे रहे हैं। तो भैया जी उन्हीं के लिए ये रिपोर्ट है कि देख लीजिए आप, सर्विसेज की जो एक्टिविटी है वो 12 सालों में सबसे तेज गति से बढ़ी है। और साथ में भैया पीएमआई की एक्टिविटी होती है जो कि जो है इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है, वो भी 12 सालों के उच्चतम स्तर पे है। और भाई साहब हम नहीं बोल रहे ये बात, अमेरिका की रिपोर्ट है, अमेरिका की ही संस्था है स्टैंडर्ड एंड पुअर्स, उसकी रिपोर्ट में आया है। सच है या झूठ आप निर्णय कर लीजिए भाई साहब। जहां तक हमारा सवाल है, हम तो भैया इनकी रिपोर्ट को तवज्जो देते नहीं है। जब इनकी रिपोर्ट नहीं भी आई थी तब भी अपन भारत पर बुलिश थे, अपन बने रहेंगे। और अब दोस्तों आप जरा गौर फरमाइए, यहाँ हम चर्चा कर रहे हैं इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट की, उदाहरण के रूप में स्टील एक्सपोर्ट। मोदी साहब ने स्टील एक्सपोर्ट पर जो है एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई रही थी, कई महीनों तक एक्सपोर्ट नहीं हुआ। उसके बावजूद देख लो आप, पिछले साल का जो एक्सपोर्ट है उसका रिकॉर्ड हम तोड़ने जा रहे हैं, और वो भी कब, जबकि स्टील की प्राइस भैया हम बढ़ा रहे हैं। मतलब ये है कि भैया यूरोप को और अमेरिका को स्टील नहीं मिल रहा है, रूस का तो हम सप्लाई कर रहे हैं भैया, दुनिया में डिमांड है अपन पूरी करेंगे भैया, अपना धंधा नहीं रोकना चाहिए। अमेरिका हमारा दोस्त है तो रूस हमारा मित्र है भाई साहब, धंधा चलना चाहिए, मुद्दे की बात है जे। अब दोस्तों ये जो होली आ रही है वो बेहद निराली है, क्योंकि उसमें पड़ रहा है गजलक्ष्मी राजयोग, 12 सालों बाद पड़ रहा है भाई साहब। और आप जो है सर्च कर लो, सब लोग चर्चा कर रहे हैं, लेकिन वो क्या कहेंगे कि इस राशि के व्यक्ति ने ये टोटका, ये तंत्र मंत्र करना चाहिए, तब जो है उसको गजलक्ष्मी राजयोग का लाभ मिलेगा। हमने कही नहीं नहीं, फालतू की बातें हैं ये। जो महालक्ष्मी जी की आराधना करेगा, उपासना करेगा, उस हर व्यक्ति को जो है महालक्ष्मी जी की कृपा का लाभ मिलेगा। महालक्ष्मी जी आंकड़ों के माध्यम से अपना आदेश सुनाती हैं और महालक्ष्मी जी की जो महिमा है पूरी दुनिया में चलती है भाई साहब। कोई भी निवेशक जब भी निवेश का सही निर्णय लेता है तो महालक्ष्मी जी के मार्गदर्शन में ही ले सकता है वो, उनकी कृपा के बिना भैया एक फूटी कौड़ी नहीं कमा सकते आप। तो भैया आपको करना क्या है, आप जो है अपने पैरों पर खड़े होइए और महालक्ष्मी जी के मार्गदर्शन में आगे बढ़ना सीखिए और उसमें आपकी मदद करेंगे आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स, आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शंस कोर्स। जिस कोर्स में आपकी श्रद्धा है ज्वाइन करने के लिए लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।